गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, घर में कबाड़ में पड़ी एक सीमेंट की प्लास्टिक बोरी में हमने ऑर्गेनिक तरीके से धनिए उगाए हुए हैं। ये देखिए, जो हमारे किसान भाई खेतों में धनिए को उगाते हैं, सेम उसी तरीके से हमने एक प्लास्टिक की बोरी में ऑर्गेनिक तरीके से अपने घर पर धनिए उगाए हुए हैं। और ये देखिए, हमारे जो धनिए हैं वो काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप लोग भी अपने घर पर, अपनी छत पर या फिर टेरेस गार्डन में धनिए को बड़ी आसानी से उगा सकते हैं। तो आइए इस वीडियो में जानते हैं घर पर अपने टेरेस गार्डन में इस तरीके से धनिए को ग्रो करने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से धनिए को छत पर ग्रो करने के लिए सबसे पहले आपके पास एक प्लास्टिक की बोरी होनी चाहिए। इसके अलावा आप सीमेंट की बोरी भी ले सकते हैं। तो हमने यहाँ पर एक प्लास्टिक की बोरी ले ली है। चलिए अब हम इस प्लास्टिक की बोरी के लिए मिट्टी तैयार करेंगे, सोइल मीडिया तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, धनिया को ग्रो करने के लिए जो हम सोइल मीडिया ले रहे हैं, जो हम मिट्टी तैयार कर रहे हैं, उसमें हमने अपने बगीचे की यानी कि नॉर्मल गार्डन सोइल हमने सत्तर प्रतिशत ली है। मिट्टी में जितने भी खरपतवार है, जैसे कि घास फूस है, उसे आपको निकाल देना है और इस तरीके की आपको जो है भुरभुरी रेतीली मिट्टी लेनी है। और उसके बाद हमने ली है कॉम्पोस्ट यानी कि गोबर खाद। अगर आपके पास गोबर खाद नहीं है तो आप वर्मी कंपोस्ट ले लीजिए। और ये हमने ली है तीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत आप गोबर खाद ले लीजिए या फिर वर्मी कंपोस्ट या फिर केचुआ खाद। इन तीनों में से आप कोई भी खाद अपनी मिट्टी में यूज़ कर सकते हैं और उसे मिक्स करके आप अच्छे से प्लास्टिक की बोरी में मिट्टी को अच्छे से भर लेंगे। चलिए अब मैं मिट्टी को अच्छे से जो है प्लास्टिक की बोरी में भरे लेता हूँ। तो इस तरीके से आपको जो है प्लास्टिक की बोरी में मिट्टी को अच्छे से भर लेना है, फिल कर लेना है। तो हमने यहाँ पर गार्डन सोइल और गोबर खाद को अच्छे से मिक्स करके हमने इस प्लास्टिक की बोरी में अच्छे से भर लिया है। चलिए अब हम इस प्लास्टिक की बोरी को अच्छे से जो है लिटा करके इसे एक सा बना लेते हैं, समतल किए लेते हैं, जिससे जो हम धनिए लगाएंगे वो अच्छे से लगाए जा सकें। तो इस तरीके से आपको जो है प्लास्टिक की बोरी को ज़मीन पर लेटा लेना है और इसका ये जो आप सिरा देख पा रहे हैं, ये जो सिरा खुला हुआ है, इसे आपको अच्छे से सिल देना है, जिससे जो हमारी मिट्टी है, जो हमने प्लास्टिक की बोरी में मिट्टी भरी हुई है, वो बाहर ना निकलने पाए। तो चलिए अब मैं इस सिरे को अच्छे से सिले देता हूँ। इस तरीके से आपको जो है दोनों सिरों को अच्छे से बंद कर देना है, जिससे हमारी जो मिट्टी है वो बाहर ना निकलने पाए। उसके बाद आपको एक कड़ा लेना है इस टाइप का, या फिर आप कोई गोला टाइप की चीज़ ले लीजिए, जिससे हम इस प्लास्टिक की बोरी पर निशान लगा सकें, चिन्ह लगा सकें। उसके बाद हम इस निशान को यहाँ से कट कर देंगे, निकाल देंगे। इस तरीके से आपको जो है निशान बना देने हैं इस प्लास्टिक की बोरी पर। तो चलिए जल्दी से मैं इस प्लास्टिक की बोरी पर पाँच से सात निशान बनाए देता हूँ। तो फ्रेंड्स, हमने इस प्लास्टिक की बोरी पर जो गोले बनाए हुए थे वो सभी गोले हमने अब कट कर दिए हैं। इन्हीं गोलों में हम धनिए लगाने वाले हैं। तो हमने यहाँ पर जो है धनिए ले लिए हैं। ये हमने जो है देसी धनिए लिए हुए हैं और जो देसी धनिए होते हैं वो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी होते हैं।
इसके अलावा
अलावा देसी धनिए के बीज बहुत ही तेज़ी से अंकुरित होते हैं। तो आपको देसी धनिए के सीड लेने हैं और जो हमने ये होल काटे हुए हैं इन्हीं छेदों में आपको जो है धनिए के बीजों को बो देना है, लगा देना है। तो चलिए इस तरीके से आपको जो है देसी धनिए के सीड इन गोलों में आपको डाल देने हैं, लगा देने हैं। ये जो हमने छेद काटे हुए हैं इन्हीं होल में आपको जो है धनिए के सीड इस तरीके से बो देने हैं, बिखेर देने हैं। तो चलिए जल्दी से मैं इस प्लास्टिक की बोरी में जितने भी छेद हैं, होल हैं, उन सभी होल में धनिए अच्छे से बोई देता हूँ। तो फ्रेंड्स, हमने इस प्लास्टिक की बोरी में जितने भी होल हैं उन सभी होल में हमने धनिया अच्छे से डाल दिए। चलिए अब हम इन धनिए के बीजों को मिट्टी या फिर गोबर खाद से ढके देते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर गोबर खाद ली है। अगर आपके पास गोबर खाद नहीं है तो आप कोकोपीट ले लीजिए या फिर मिट्टी ले लीजिए और उससे आपको जो है धनिए के बीजों को ढक देना है, कवर कर देना है। धनिए के बीज आपको जो है ज़्यादा गहराई में नहीं लगाने हैं। अगर आप लोग धनिए के बीज को ज़्यादा गहराई में लगा देंगे तो वो अंकुरित नहीं होगा, जर्मिनेट नहीं होगा। तो हमने यहाँ पर धनिए के बीज अच्छे से लगा दिए हैं। अब हम इसमें जो है वाटरिंग करेंगे। वाटरिंग पहली बार में आपको भरपूर करनी है और आपको वाटरिंग हजारे की सहायता से करनी है, जिससे जो हमारी धनिए के बीज हैं, जो धनिए के सीड हैं, वो उखड़ने ना पाए। तो हमने यहाँ पर वाटरिंग कर दी है। चलिए कुछ दिन का वेट करते हैं और जल्दी मिलेंगे अपडेट के साथ। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, ये पाँच दिन बाद का रिज़ल्ट है, ये पाँच दिन बाद की अपडेट है और हमारी इस प्लास्टिक की बोरी में धनिए अंकुरित होना स्टार्ट हो गए हैं, जर्मिनेट होना स्टार्ट हो गए हैं। ये देखिए, हमारे सभी होल में हमारे सभी धनिए के सीड अच्छे से अंकुरित हो गए हैं, जर्मिनेट हो गए हैं। बीच बीच में आपको जो है इसमें पानी देते रहना है, इसमें नमी जो है ख़त्म ना होने पाए। तो फ्रेंड्स, चलिए कुछ दिन का और वेट करेंगे और जल्द ही मिलेंगे एक और अपडेट के साथ। नमस्कार फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, ये पूरे पंद्रह दिन बाद की अपडेट है, ये पंद्रह दिन बाद का रिज़ल्ट है। और ये देखिए, हमने इस प्लास्टिक की बोरी में जो देसी धनिए के सीड बोए हुए थे वो काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहे हैं और ये जो हमारी धनिए हैं वो अब हार्वेस्टिंग के लिए बिल्कुल रेडी हैं।
तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप एक प्लास्टिक की बोरी में बहुत ही अच्छे किसानों की तरह आप लोग भी अपने टेरेस पर, अपनी छत पर धनिए को बड़ी आसानी से उगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को एक बार लाइक करके इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोगों की कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.